नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Nirajsir में। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। मित्रों, तैयारी आप लोग समीक्षा अधिकारी यानी आर ओ आर ओ की कर रहे हैं, तो आर ओ ए आर ओ की तैयारी में आप व्यस्त हैं और अच्छी बात है, व्यस्त रहिएगा मित्रों। इसमें आपका हिंदी और जीएस का खेल होता है, आप जानते हैं ना, हिंदी प्लस जीएस पूछा जाता है। हिंदी के साठ प्रश्न आते हैं, साठ मिनट आपको देना होता है और इसमें एक बटा तीन माइनस मार्किंग होता है। ओवरऑल पेपर में एक बटा तीन माइनस मार्किंग होगा, हिंदी में भी होगा, जीएस में भी होगा। जीएस के एक सौ चालीस प्रश्न पूछे जाते हैं, आप जानते हैं, और जीएस का भी अब मॉडल पेपर आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा, परेशान नहीं होना है। आज जो है हिंदी का मॉडल पेपर है और मॉडल पेपर बीस नंबर है, यानी प्रैक्टिस पेपर आपका बीस नंबर है। हूबहू परीक्षा में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस के जैसा ही है, जैसे दस प्रश्न विलोम के आते हैं तो विलोम के हैं, वाक्यवर्तनी के दस प्रश्न आते हैं वो भी हैं, अनेक शब्दों के एक शब्द हैं वो भी दस प्रश्न हैं, तत्सम तद्भव के दस प्रश्न हैं, विशेष विशेषण के दस प्रश्न हैं और पर्यायवाची के भी दस प्रश्न आपके समाहित हैं। अब देरी न करते हुए टेस्ट की तरफ चलें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा प्रफुल्ल का विलोम शब्द है, नाम दिया गया कोप है, मलान है, दुख है, विषाद है। प्रफुल्ल का अगर आप विलोम देखेंगे मित्रों तो यहाँ पे मलान शब्द बनेगा, सही जवाब वी के साथ जाएगा मित्रों, V is the right answer होगा। विषाद का विलोम हर्ष होता है, याद रखिएगा, विषाद का विलोम हर्ष होता है, कोप का विलोम कृपा होता है। अगला क्वेश्चन दो नंबर देखा जाए तो परुष शब्द का विलोम है, नाम दिया गया परार्थ है, परकिया है, सरल है और कोमल है। परुष शब्द का विलोम क्या है? परुष शब्द की अगर विलोम की बात आती है मित्रों तो कोमल होता है, सही जवाब डी के साथ बनता है, D is the right answer बनता है। अगला क्वेश्चन तीन नंबर आएगा, आपसे कह रहा है पाश्चात्य शब्द का विलोम है। पाश्चात्य शब्द का विलोम अगर देखा जाए मित्रों तो परिष्कृत है, पारदर्शी है, प्रशस्त है या फिर परोक्ष है। मित्रों अगर पाश्चात्य शब्द के विलोम की बात आती है तो पाश्चात्य शब्द का विलोम आपका प्रशस्त होता है, हमेशा जवाब सी के साथ देना होगा। अगला क्वेश्चन चार नंबर आएगा, कह रहा प्राचीन शब्द का विलोम है, नाम दिया गया वर्तमान होगा, अवार्चीन होगा, समाचीन होगा, कृत्रिम होगा। प्राचीन शब्द का जो विलोम बनता है मित्रों वो प्राचीन का विलोम अवार्चीन बनता है, इसलिए आपको सही जवाब क्या देना होगा, अवार्चीन देना होगा, यानी V is the right answer देना पड़ेगा। प्रश्न संख्या पांच की अगर बात करते हैं मित्रों, कह रहा है निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, नाम दिया गया ज्योत्सना है, ज्योत्सना है, ज्योत्सना है, ज्योत्सना है। आपको बताना है ज्योत्सना कौन सा एकदम सही लिखा है मित्रों, तो ज्योत्सना होता है, इसलिए हमें सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है, A is the right answer बना लेना है। अगला क्वेश्चन छह नंबर आएगा, आपसे कह रहा है निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, नाम दिया गया उपरोक्त है, उपयुक्त है, उपर्युक्त है या फिर उपरोक्त है। आपको बताना है सही शब्द कौन सा है वर्तनी की दृष्टि से। तो मित्रों आप जानते हैं कि आपका उपरोक्त नहीं होता है, उपर्युक्त होता है, इसलिए हमें सही जवाब उपयुक्त लगाना पड़ेगा, D is the right answer छाप लेना पड़ेगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, सात नंबर क्वेश्चन से आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है मित्रों प्रश्न संख्या सात है, कह रहा है निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, नाम दे दिया गया भारत में चंद्रयान टू लॉन्च किए हैं, नाम दिया गया भारत ने चंद्रयान टू लॉन्च की है, भारत ने चंद्रयान टू लॉन्च किए हैं और भारत ने चंद्रयान टू लॉन्च किया है। चारों में से आपको शुद्ध कौन सा लग रहा है? तो भारत ने चंद्रयान टू लॉन्च किया है एकदम फिट बैठेगा, इसलिए हमें सही जवाब डी के साथ देना है, D is the right answer लगाएंगे। अगले क्वेश्चंस पे चलेंगे, आठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है मित्रों निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। चार ऑप्शंस दिए गए, आपको शुद्ध वाक्य बताना है। पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानता होती है, लेकिन प्रत्येक शब्द की अपनी विशिष्टता होती है। पर्यायवाची शब्द के अर्थों में समानता होती है, लेकिन प्रत्येक शब्दों में अपनी विशेषताएं होती हैं। नहीं, पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानता होती है, लेकिन प्रत्येक शब्दों की अपनी विशेषताएं होती हैं। नहीं, पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानताएं होती हैं, लेकिन प्रत्येक शब्द अपना विशेषता होता है। गलत। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना पड़ेगा। A is the right answer आपको देना पड़ेगा मित्रों। पर्यायवाची शब्दों के अर्थ में समानता होती है, कामा लगाओ उसके बाद, लेकिन प्रत्येक शब्द की अपनी विशेषता होती है। एकदम सही जवाब है, first is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन नौ नंबर सॉल्व करेंगे। आपसे कह रहा है प्रश्न संख्या नौ, क्या कह रहा है मित्रों? आपसे कह रहा है जिसके समान दूसरा ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द है अलौकिक, स्वर्गिक, अप्रतिभा, अद्वितीय। जिसके समान दूसरा ना हो, जिसके समान दूसरा ना हो मित्रों, उसके लिए एक शब्द आएगा अद्वितीय। तो सही जवाब अद्वितीय देना पड़ेगा, D is the right answer लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन दस नंबर आएगा। आपसे कह रहा है जिसकी गिनती ना की जा सके, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या आता है? अगण्य आता है, अगण्य आता है, अगण्य आता है या फिर अगणित आता है। जिसकी गिनती ना की जा सके, जिसकी गिनती ना की जा सके मित्रों, उसके लिए एक शब्द क्या आएगा? अगणित आएगा। क्या आएगा? अगणित आएगा। तो सही जवाब हमें डी के साथ देना पड़ेगा, D is the right answer लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन हम देखें तो आपका ग्यारह नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है मित्रों, प्रश्न संख्या ग्यारह। आपसे कह रहा है जिस पर उपकार किया गया हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? कृतार्थ है, उपयुक्त है, कृतज्ञ है, कृतघ्न है। जिस पर उपकार किया गया हो मित्रों, उसके लिए एक शब्द आएगा क्या? वो आएगा उपकृत। उपकृत। तो हमें सही जवाब वी के साथ देना पड़ेगा। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पे चलें। पूछा गया जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या आता है? अधोपांत आता है, अजात शत्रु आता है, अजय आता है, आक्रांत आता है। आपसे कह रहा है जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो, जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो, उसके लिए एक शब्द आता है अजात शत्रु। तो हमें सही जवाब सी के साथ लगाना है। अगला क्वेश्चन थर्टीन नंबर आएगा। आपसे कह रहा है मित्रों क्या निम्नलिखित में कौन सा युग्म तद्भव तत्सम की दृष्टि से सुमेलित नहीं है? ऑप्शंस में ओझा का उपाध्याय है, केला का कदली है, कपास का करपट है और आपका आत्मा है। तद्भव तत्सम की दृष्टि से सुमेलित नहीं है। चार ऑप्शंस दिए गए हैं मित्रों, आपने देखा होगा क्या ऑप्शंस आपका सही बन रहा है। तो कपास का करपट दिया गया मित्रों, आप जानते हैं कपास का करपास होता है, करपट आपके कपड़े का होता है। तो यहाँ पर अगर आपका कपास लिखा होता तो यहाँ करपास होना चाहिए था, आपका काम बन जाता। तो सही जवाब बी के साथ लगा लो मित्रों। अगला क्वेश्चन फोर्टीन नंबर आएगा। आपसे कह रहा है तद्भव और उसके तत्सम का कौन सा मेल गलत है? नाम लौंग का लवंग है, लोयन का लोचन है, आंत का अंतर है और आयशु का आदेश है। आपको बताना तद्भव और तत्सम की दृष्टि से कौन सा गलत है। तो तद्भव और तत्सम की दृष्टि से जो गलत है मित्रों वो दिया गया आंत का अंतर। आपको सही जवाब यही लगाना है, आंत का आंत्र होता है मित्रों, क्या होता है? आंत्र होता है, आप जानते हैं। तो सही जवाब बी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर आएगा।
आपसे कह रहा है निम्नलिखित में तत्सम शब्द की जोड़ी नहीं है। ऑप्शंस में कर्म का विद्या है, मत्स्य का मृग है, दधि का भात है और भट्टी का भट्टिका है। आपको बताना है तत्सम की जोड़ी सही नहीं है मित्रों। सही जवाब अगर आप देखेंगे तो दधि का भात दिया गया ये सही नहीं है। दधि का भक्त होता है मित्रों, दधि का क्या होता है? भक्त होता है, भक्त होता है इस टाइप से। तो सही जवाब वी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन आएगा सोलह नंबर आपकी स्क्रीन पे। प्रश्न संख्या सोलह क्या कह रहा है मित्रों? सृष्टि का तद्भव शब्द है। सृष्टि का तद्भव शब्द श्रेष्ठी है, सोंठ है, सुगंध है या फिर सुंडा है। सृष्टि का तद्भव शब्द है। सृष्टि का अगर तद्भव देखा जाए मित्रों तो आपका सोंठ होता है, इसलिए हमें सही जवाब वी के साथ देना है। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर आएगा, वह धीरे धीरे दौड़ रहा है, रेखांकित शब्द को पहचानिए। नाम क्रिया है, क्रिया विशेषण है, संज्ञा है, सर्वनाम है, धीरे धीरे पर रेखांकन है। वह धीरे धीरे दौड़ रहा है, में धीरे धीरे क्या है मित्रों? तो धीरे धीरे की अगर बात आती है तो ये आपका क्रिया विशेषण है, इसलिए हमें सही जवाब सी के साथ देना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन अट्ठारह नंबर सॉल्व करेंगे। क्या निम्नलिखित में क्रिया विशेषण अव्यय चुनिए। नाम दिया गया कुत्ता भौंक रहा है, अधिक मत खाओ, श्याम खाना खा रहा है, या फिर रमा रात भर जागती रही। क्रिया विशेषण का अव्यय बताना है मित्रों। सही जवाब अधिक मत खाओ यहाँ पे दिया गया है, अधिक मत खाओ वाक्य में क्रिया विशेषण अव्यय है, तो सही जवाब सी के साथ लगा लेना। अगला क्वेश्चन उन्नीस नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है मित्रों क्या निम्नलिखित शब्दों में कौन सा विशेषण है? नाम दिया गया दिव्य है, पिता है, पाप है, प्रमाण है। कौन सा विशेषण है? चारों ऑप्शंस में फर्स्ट के साथ आंसर्स लगाओ, Divya is the right answers बनाओ मित्रों। अगला क्वेश्चन बीस नंबर सॉल्व करते हैं। कह रहा निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? नाम हार्दिक है, क्षेत्र है, शंका है, हवा है, कौन सा शब्द विशेषण है? चारों ऑप्शंस देखने के बाद आप फर्स्ट के साथ आंसर्स लगाना, Hardik is the right answers बना लेना मित्रों। अगला क्वेश्चन इक्कीस नंबर सॉल्व करते हैं। आपसे कह रहा है जाह्नवी शब्द का पर्यायवाची शब्द है। नाम कुमुदनी का दिया गया, रश्मि का दिया गया, नलनी का दिया गया और मंदाकिनी का दिया गया है। जाह्नवी शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो जाह्नवी शब्द का जो पर्यायवाची है मित्रों वो आपका मंदाकिनी है। हमें सही जवाब डी के साथ देना पड़ेगा। आप जानते हैं स्वर्ग निधि हो, अमृत्रांगणी हो, त्रिफतगा हो, सुरसरी हो, ये सब आपके जाह्नवी के ही पर्यायवाची बनते हैं। अगला क्वेश्चन बाईस नंबर है। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से खिड़की का पर्यायवाची है। नाम दिया गया वातायन है, दरीचा है, बारी है या फिर उपयुक्त सभी है। खिड़की का पर्यायवाची क्या है मित्रों? तो खिड़की का पर्यायवाची वातायन भी है, बारी भी है, दरीचा भी है, गवाक्ष भी है, रोशनदान भी है, जंगला भी है, इसलिए हमें सही जवाब यहाँ डी के साथ देना है। D is the right answer लगाना है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे होगा। तेईस नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? प्रश्न संख्या तेईस आपसे कह रहा है ओघ शब्द पर्यायवाची है, ढेर का, दर्प का, ढीठ का या फिर डेरा का। ओघ शब्द पर्यायवाची है मित्रों, तो ओघ शब्द आपके ढेर का पर्यायवाची है, हमें सही जवाब फर्स्ट के साथ देना है। 24 नंबर क्वेश्चंस पे चलें। अनुपम का पर्यायवाची शब्द है, नाम स्वर्गीय दिया गया, लौकिक दिया गया, प्रभूत दिया गया, अद्वितीय दिया गया। अनुपम का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो अनुपम का पर्यायवाची शब्द अद्वितीय है मित्रों, सही जवाब हमें डी के साथ देना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन पच्चीस नंबर आएगा। पूछा गया नष्ट का विलोम शब्द है, नाम एकत्रित है, जोड़ है, सर्जन है, समग्र है। नष्ट का विलोम क्या है? नष्ट का विलोम सर्जन होता है मित्रों, सही जवाब सी के साथ लगाना है। 26 नंबर क्वेश्चंस पे आएंगे। गौड़ का विलोम शब्द है गुण है, नरगौण है, निर्गुण है, मुख्य है। गौड़ का विलोम शब्द क्या है? तो गौड़ का विलोम शब्द मुख्य होता है मित्रों, आपको सही जवाब मुख्य देना पड़ेगा, डी के साथ आंसर्स मिलान करना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन 27 नंबर आएगा। 27 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे कह रहा है उन्मूलन का विलोम है, नाम दिया गया संलयन है, पलायन है, समूल है या फिर रोपण है। उन्मूलन का विलोम क्या है? तो उन्मूलन का विलोम शब्द रोपण होता है मित्रों, इसलिए सही जवाब डी के साथ देना है। अगला क्वेश्चन 28 नंबर आएगा। आपसे कह रहा है अपव्यय का विलोम है, नाम दिया गया अल्पव्यय है, मितव्यय है, अव्यय है या फिर परव्यय है। मित्रों अपव्यय का विलोम क्या है? तो अपव्यय का जो विलोम शब्द है वो मितव्यय है, हमें सही जवाब वी के साथ देना है, V is the right answer लगाना है। उनतीस नंबर क्वेश्चंस पे चलें। कह रहा है निम्नलिखित में एक की वर्तनी अशुद्ध है, नाम विदित दिया गया, वेशभूषा दिया गया, शुश्रूषा दिया गया और मनीषा दिया गया। एक वर्तनी अशुद्ध है, सही कौन सा होगा? मित्रों शुश्रूषा शब्द एकदम सही लिखा है, तो यहाँ शुश्रूषा होता है, वी के साथ एकदम सही लगाना है। आप जानते हैं मित्रों अशुद्ध वर्तनी में शुश्रूषा ही आएगा। इसका शुश्रूषा कैसे लिखा जाता है? तो इसका शुश्रूषा शु, श्रु और सा रहता है, तो इस टाइप से बड़ा मात्रा इस पे, छोटा मात्रा इस पे, ये वाला सा रहेगा। ठीक है मित्रों, तो सही जवाब बी के साथ लगा लेना। तीस नंबर क्वेश्चंस पे चला जाए, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे क्या कह रहा है? प्रश्न संख्या तीस कह रहा है सही विकल्प का चयन करें जो शुद्ध वाक्य है। चार ऑप्शंस दिए गए, शुद्ध वाक्य बताना है। कृपया मेरे पत्र पर ध्यान देने की कृपा करें। कितनी बार कृपया लगाओगे? गलत है। कृपया मेरे पत्र पर ध्यान दें एकदम सही लिखा हुआ है। मेरे पत्र पर ध्यान दें कृपया, गलत है। कृपया मेरे पत्र पर भी ध्यान दें, नहीं। कृपया मेरे पत्र पर ध्यान दें सही जवाब बनेगा, तो V is the right answer लगाओ। इकतीस नंबर क्वेश्चंस पे चलते हैं। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है छत्तीस, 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 छत्तीस। आपको बताना है शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, सही जवाब छत्तीस बनेगा, इसलिए हमें सही जवाब डी के साथ देना है, D is the right answer लगा लेना है। अगला क्वेश्चन थर्टी टू नंबर आएगा। बत्तीस नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है आपसे थर्टी टू नंबर क्वेश्चन? कह रहा है मित्रों निम्नलिखित वाक्यों में एक वाक्य शुद्ध है। चार ऑप्शंस दे दिया गया, एक वाक्य शुद्ध है। पेड़ की पत्ता गिरी, नहीं, गलत है। पत्ता गिरा पेड़, पेड़ों से, गलत है। आपसे कह रहा है पेड़ में से पत्ता गिरा, नहीं, पेड़ से पत्ता गिरा एकदम सही है, इसलिए हमें सही जवाब डी के साथ देना है। D is the right answer लगाना है। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर आएगा। आपसे कह रहा है जिसका जन्म छोटी जाति यानी निचले वर्ण में हुआ हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या आएगा? अंडा जाएगा, शूद्र आएगा, अत्यंत जाएगा या फिर अछूत आएगा। जिसका जन्म छोटी जात में हुआ है मित्रों, उसके लिए एक शब्द आता है, निचले वर्ण में हुआ है उसके लिए अंत्यज आता है, अंत्यज। तो सही जवाब हमें सी के साथ देना है, C is the right answer लगाना है। चौंतीस नंबर क्वेश्चन पे आएंगे। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है? शैव शब्द के लिए सही वाक्य है। नाम जो शक्ति की उपासना करता हो उसे शैव कहेंगे आप, जो शिव की उपासना करता हो उसे शैव कहेंगे आप, जो विष्णु की उपासना करता हो उसे शैव कहेंगे, या जो किसी की उपासना नहीं करता उसको शैव कहेंगे। तो मित्रों शैव मतलब शिव, शिव की उपासना करने वाला शैव। तो सही जवाब शिव की उपासना करता हो उसे शैव कहेंगे, यानी बी के साथ आंसर्स लगाएंगे। पैंतीस नंबर क्वेश्चन पे चलेंगे। गोद लिया हुआ पुत्र, गोद लिया हुआ पुत्र वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? दत्त है, दत्तक है, दधिचित है या फिर दंपति है। गोद लिया हुआ पुत्र वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या आएगा मित्रों? आएगा दत्तक। तो हमें सही जवाब दत्तक देना पड़ेगा, यानी V is the right answer लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे होगा। क्या कह रहा है थर्टी सिक्स नंबर? हर काम को देर से करने वाला, हर काम को देर से करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? दीर्घदर्शी है, विलंबी है, अदूरदर्शी है या फिर दीर्घसूत्री है। हर काम को देर से करने वाला के लिए जो एक शब्द आएगा दीर्घसूत्री आएगा, तो सही जवाब डी के साथ देना पड़ेगा। दीर्घसूत्री is the right answer बनाना पड़ेगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चंस पे चलें। पूछा गया निम्नलिखित में तत्सम शब्द कौन सा है? नाम शक्कर का दिया गया, सप्तशती का दिया गया, होली का दिया गया और मोती का दिया गया। तत्सम शब्द कौन सा है? तो सही जवाब शब्द शती आएगा, तो सही जवाब वी के साथ लगाना है, V is the right answer देना है। अड़तीस नंबर क्वेश्चन पढ़ा जाए तो कह रहा है शीश का तत्सम रूप क्या है? नाम शीशा आएगा, शीर्ष आएगा, सिरा आएगा, शीर्षक आएगा। शीशा का तत्सम रूप क्या है? तो शीश का तत्सम रूप शीश, शीश का जो तत्सम बनेगा मित्रों वो क्या बनेगा? शीर्ष बनेगा। शीश का शीर्ष हो जाएगा, तो सही जवाब वी के साथ लगा लेना, V is the right answer बना लेना। अगला क्वेश्चन थर्टी नाइन नंबर आ रहा है। उनतालीस नंबर क्वेश्चन आपसे कह रहा है सिंघाड़ा का तत्सम रूप है, नाम दिया गया श्रृंगाटक है, सुघट्ट है, सिंगाड़ा है या फिर श्रृंग है। सिंघाड़ा का तत्सम रूप क्या है? सिंघाड़ा का तत्सम रूप श्रृंगाटक है, श्रृंगाघटक, हिंगाटक। सही जवाब ए के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन चालीस नंबर आएगा। आपसे अगर मिट्टी का तत्सम शब्द है, नाम मृतिका आया है, मृतिका आया है, मृतिका आया है या फिर मिट्टी आया है। मिट्टी का तत्सम शब्द क्या है मित्रों? तो मिट्टी का तत्सम रूप मृतिका होता है, इसलिए हमें सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है, A is the right answer बनाना है। इकतालीस नंबर क्वेश्चन पे चलें तो यह सिक्का खोटा सा दिखता है।
वाक्य में खोटा सा विशेषण कौन सा है? खोटा सा गुणवाचक विशेषण है, परिमाणवाचक विशेषण है, संख्यावाचक विशेषण है या फिर पूर्णांक बोधक विशेषण है। यह सिक्का खोटा सा दिखता है, यह सिक्का खोटा सा दिखता है। अगर ऐसा देखना है मित्रों तो हमें गुण के साथ देखना पड़ेगा खोटा सा, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना होगा। अगला क्वेश्चन बयालीस नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे है। क्या कह रहा है आपसे? बयालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से किस वाक्य में विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है? नाम दिया गया वह छात्र है, वह प्रबुद्ध छात्र है, वह लड़का छात्र है या वह परिश्रमी भी है। विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है मित्रों, आप देखोगे चारों ऑप्शंस में तो वाक्य में विशेषण का प्रयोग वह छात्र है कभी नहीं हुआ है। तो सही जवाब हमें फर्स्ट के साथ लगा लेना है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चंस पढ़ें तो निम्नलिखित में से किस वाक्य में परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है? आपको बताना है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण चारों में किसमें है। इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े मित्रों, इसी में है। यह लड़का अच्छा है नहीं, मैदान हरा भरा है नहीं, तुम अच्छे छात्र हो नहीं। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लो, इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, इज द राइट आंसर लगा लो मित्रों। बहुत हो गया, थोड़ा हो गया, केवल हो गया, कितना हो गया, एक एक हो गया, ये सब आपके परिमाण बताते हैं ना, तो परिमाणवाचक विशेषण यही है, तो इसमें आपका बहुत आया है, इसलिए आपका ये परिमाणवाचक विशेषण है। First is the right answer लगा लो। चौवालीस नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है मित्रों? चौवालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है दुष्ट व्यक्ति से संबंध नहीं रखना चाहिए। इस वाक्य में प्रयुक्त दुष्ट का व्याकरण की दृष्टि से किस संवर्ग में है? दुष्ट आपका संज्ञा है, विशेषण है, सर्वनाम है, क्रिया विशेषण है। दुष्ट की अगर बात आए मित्रों ना, तो दुष्ट शब्द जो आपका आता है वो विशेषण में आता है, तो सी के साथ आंसर देना पड़ता है। पैंतालीस नंबर क्वेश्चन पे चलें। उत्कंठा का पर्यायवाची है, लालसा है, उत्साह है, उदारता है, हौसला है। उत्कंठा का पर्यायवाची क्या है मित्रों? तो उत्कंठा का जो पर्यायवाची शब्द है वो लालसा है। सही जवाब फर्स्ट के साथ देना है, इज द राइट आंसर बनाना है। उत्कंठा, उत्कंठा का पर्यायवाची लालसा। उत्सुकता आ जाए, आतुरता आ जाए, प्रबलेच्छा आ जाए, ये सब आपके किसके पर्यायवाची हैं? तो लालसा के ही हैं। First is the right answer लगाओ। छियालीस नंबर क्वेश्चन पे चलेंगे। आपसे कह रहा पंडित का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ऑप्शंस में कोविद आएगा, दामिन आएगा, ध्रुव आएगा और प्रज्ञा आएगा। मित्रों आप जानते हैं दामिनी किसका है? दामिनी आपके किसका पर्यायवाची होता है? दामिनी की अगर बात आती है मित्रों तो ये बिजली का पर्यायवाची है। चलित चंपला तंपला दामिनी, ये सब आपके बिजली के पर्यायवाची हैं मित्रों, बिजली। पंडित के अन्य पर्यायवाचियों की अगर बात करते हैं तो अन्य पर्यायवाचियों में आपके कोविद हैं, बुद्ध हैं, प्रज्ञु हैं, सुधी हैं, बिग्ग हैं, ये सब आपके बिजली के पर्यायवाची नहीं हैं, ये आपके पंडित के पर्यायवाची हैं। अगला क्वेश्चन सैंतालीस नंबर सॉल्व करेंगे। फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है मित्रों? आपसे सैंतालीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है दिए गए विकल्पों में से गोष्ठी, क्या गोष्ठी, गोष्ठी का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? कलेवर है, काया है, कोष है और सभा है। गोष्ठी का पर्यायवाची शब्द क्या है मित्रों? तो गोष्ठी का पर्यायवाची शब्द सभा है। हमें सही जवाब डी के साथ देना है। चौपाल, परिषद, बैठक, कमेटी, समिति, गोष्ठी, ये सब आपके पर्यायवाची हैं।
अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर आएगा। आपसे कह रहा है निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द केसरी का पर्यायवाची है? केसरी का पर्यायवाची क्या मृगेंद्र है, भुजंग है, तुरंग है या फिर अनंग है? केसरी का पर्यायवाची बताना है। केसरी का पर्यायवाची मृगेंद्र होगा मित्रों, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है। A is the right answer बनाना है। शार्दूल हो, व्याघ्र हो, सिंह हो, सेही हो, केसरी हो, ये सब आपके इसी पर्यायवाची हैं मृगेंद्र के। अगला क्वेश्चन उनचास नंबर आएगा। इसका कह रहा है आगत का विलोम क्या है? अनागत है, विगत है, तथागत है, स्वागत है। आगत का विलोम क्या है मित्रों? तो आगत का विलोम अनागत है, इसलिए हमें सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है। A is the right answer बनाना है। पचास नंबर क्वेश्चंस पे हम चलेंगे। कह रहा है निम्नलिखित में विलोम की दृष्टि से असत्य युग्म है। नाम असन का अनशन दिया गया, उदासीन का आसक्त दिया गया, तम का शीतल दिया गया और निधि का नीलाध्य दिया गया। विलोम की दृष्टि से कौन सा गलत है? तो यहाँ तम का शीतल दिया गया, यही गलत। तम मतलब होता है प्रकाश मित्रों, तो आपका यहाँ तप्त होना चाहिए, ठीक है। आप जानते हैं ना शीतल, शीतल मतलब बहुत ठंडा, तो इसका तप्त हो जाता है विलोम, तप्त। तम मतलब होता है प्रकाश, तो यहाँ अंधेरा होता, तम का अगर अंधेरा होता, उजाला नहीं अंधेरा। सही जवाब सी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन इक्यावन नंबर आएगा। आपसे कह रहा है निम्नलिखित में से किस वर्तनी का शुद्ध एकदम अशुद्ध है? नाम दिया गया विश्लेषण गलत लिखा है, प्रदर्शनी गलत लिखा है, निर्नु नासिक गलत लिखा है या फिर अनधिकार लिखा है। आपको अशुद्ध बताना है, चारों ऑप्शंस में आप देखना तो अनाधिकार लिखा है, इसकी वर्तनी गलत है। अंधिकार होता है मित्रों, अनाधिकार नहीं होता है, अंध, अंधकार होता है। तो इस टाइप से लिखा होता है, एकदम फिट होता है। D is the right answer लगा लो। अगला क्वेश्चन बावन नंबर आएगा। फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे कह रहा है नीचे एक ही शब्द की वर्तनी चार तरह से लिखी गई है, वाक्य का चयन कीजिए। अनुग्रहित, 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 अनुग्रहित। आपको बताना है कौन सा एकदम बढ़िया फिट लिखा हुआ है। तो जब आप बात करेंगे अनुग्रहित की मित्रों, तो यहाँ अनुग्रहित होता है, अनुग्रहित, तो हमें सही जवाब सी के साथ देना पड़ेगा। C is the right answer बनाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन तिरपन नंबर है। आपसे कह रहा है आदि से अंत तक, आदि से अंत तक वाक्यांश के लिए एक शब्द है, अनादि है, अधोपांत है, अवाधिक है, आजीवन है। आदि से अंत तक वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या आएगा? तो आदि से अंत तक वाक्यांश के लिए जो एक शब्द आएगा वो अधोपांत आएगा। क्या आएगा? अधोपांत आएगा। तो हमें सही जवाब वी के साथ देना पड़ेगा, V is the right answer लगाना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन चौवन नंबर आएगा। कह रहा है अवसर के अनुरूप बदल जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या है? अवसर के अनुरूप बदल जाने वाला के लिए यथापूर्वक है, भाववादी है, आदर्शवादी है या फिर अवसरवादी है। अवसर के अनुरूप बदल जाने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या आएगा मित्रों? तो यहाँ के लिए एक शब्द आएगा अवसरवादी। तो हमें सही जवाब डी के साथ देना पड़ेगा। D is the right answer लगाना होगा। पचपन नंबर क्वेश्चन पे चलें तो आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे कह रहा है कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? नाम मेघ का है, विक्षोभ का है, लक्षपति का है और शांकल का दिया गया है। तत्सम नहीं है, चारों ऑप्शंस देखना। तो यहाँ शांकल शब्द दिया गया, वो तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप श्रृंखला होता है। क्या होता है मित्रों? श्रृंखला होता है, इसलिए आपको श्रृंखला याद रखना चाहिए था।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। 56 नंबर क्वेश्चन से कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम नहीं है। ऑप्शंस में चैत है, कार्तिक है, आषाढ़ है और फाल्गुन है। तत्सम कौन सा नहीं है? चारों ऑप्शंस आप देखेंगे तो चैत तद्भव शब्द है, इसका तत्सम चैत्र होता है मित्रों। क्या होता है? चैत्र होता है। तो हमें सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है। अगला क्वेश्चन सत्तावन नंबर आएगा। आसक्ति का पर्यायवाची शब्द है, भक्ति है, श्रद्धा है, अनुभूति है, अनुरक्ति है। आसक्त का पर्यायवाची क्या है? आसक्ति का पर्यायवाची अनुरक्ति है। तो हमें सही जवाब डी के साथ दे देना है। D is the right answers लगा लेना है। अट्ठावन नंबर क्वेश्चन पे चलेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा एक अनाथ का पर्यायवाची नहीं है? नाम बेसहारा का है, यतीम का है, अनाड़ी का है और निराश्रित का दिया गया है। अनाथ का पर्यायवाची क्या नहीं है? अनाथ की अगर पर्यायवाची की बात आती है मित्रों तो अनाड़ी शब्द आपके अनाथ का पर्यायवाची नहीं है। सही जवाब आप सी के साथ लगा लेना। उनसठ नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। कह रहा निम्नलिखित में से एक विशेषण शब्द नहीं है। ऑप्शंस में लजीला है, लाडला है, विकल्प है और लापता है। विशेषण शब्द कौन सा नहीं है? चारों ऑप्शंस में आप विकल्प देखेंगे तो विकल्प आपका विशेषण नहीं है मित्रों, विकल्प आपका संज्ञा शब्द है, याद रखिएगा। तो हमें सही जवाब सी के साथ देना है। साठ नंबर क्वेश्चंस पे चलें। आपसे कह रहा है निम्नलिखित शब्दों में से जो शब्द विशेषण नहीं है उसका उल्लेख कीजिए। नाम तिरस्कृत दिया गया, पौष्टिक दिया गया, चर्चित दिया गया और मंगल दिया गया। आपसे कह रहा है मंगल एक क्या है मित्रों? संज्ञा शब्द है। तो ये विशेषण नहीं है, इसलिए हमें सही जवाब डी लगाना है। इसका विशेषण मांगलिक होता है मित्रों। कैसे होता है मांगलिक? मांगलिक लगाओ, आपका विशेषण हो जाएगा। मंगल आपका क्या है? तो संज्ञा है। तो सही जवाब डी के साथ छाप लो मित्रों, D is the right answers बना लो। अब आपको बताना है साठ क्वेश्चंस के टेस्ट में आपका स्कोर क्या रहा। एक बटा तीन माइनस मार्किंग काटने के बाद बताइएगा मित्रों, ठीक है। उम्मीद है पूरी क्लास समझ में आई होगी। आज है आपका तीन जनवरी, तीन जनवरी की विशेष शुभकामनाएं आप सभी को। जनवरी चल रहा है, ग्यारह फरवरी को आपका पेपर है, तब तक आपका बहुत अच्छा प्रिपरेशन हिंदी में भी हो जाएगा और जीएस में भी हो जाएगा। मिलते हैं में, तब तक के लिए दिल से सल्यूट, जय हिंद।